राम राम जी सारे ना, होपफुली सारे ठीक ठाक हो गए। तो आज की वीडियो में बात करेंगे पे mdu PG courses के जो entrance exam होने वाले अभी 2022-23 के, तो उनके बारे में। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि जो आप अभी किसी भी स्टूडेंट को अगर mdu में पीजी कोर्सेज में एडमिशन लेना तो उसकी डेट एक्सटेंड कर दी गई है। 16 अगस्त तक आपकी जो फार्म है वो भरे जाएंगे। उसके बाद आपकी जो एंट्रेंस डेट है वो आपकी 23 तारीख से स्टार्ट है। आपके जो entrance exam वो 23 तारीख से स्टार्ट है। आगे बताऊंगा कि आपके जो entrance exam है कोर्स बाई कोर्स बताऊंगा कि आपका ये entrance exam इस तारीख को है, इस टाइम पे है, ठीक है। तो वीडियो को आखिरी तक जरूर देखना और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो सबसे पहले बात करते कि आपके जो 23 अगस्त को जो पहला entrance exam होगा वो होगा 10 बजे से लेकर ग्यारह बज के पंद्रह मिनट तक आपका होगा एमए पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का, जिस भी स्टूडेंट का है। उसके बाद उसी टाइम पे आपके जो जो साइंस फैकल्टी के जितने भी कोर्सेज है उनका होगा, ठीक है। लाइफ साइंस के हैं आपके, एमएससी बॉटनी का है, जूलॉजी का, इन्वायरमेंटल साइंस का, इन्वायरमेंटल बायोटेक्नोलॉजी का, biotechnology, agriculture biotechnology, biochemistry, genetics, microbiology, biotechnic है, उसके बाद बायोफॉर्मेटिक्स है, उसके बाद फूड टेक्नोलॉजी है, मेडिकल बायोटेक्नोलॉजी है और फूड साइंस एंड न्यूट्रिशन है, ठीक है। ये आपके 10 बजे से लेकर 11 बजे तक 23 तारीख को आपके जो entrance exam है वो होंगे। और 23 तारीख को जो दूसरी शिफ्ट आपकी बारह बज के तीस मिनट से एक बज के पैंतालीस मिनट तक, इसमें आपके मेनली जो mdu का सीपीएस गुरुग्राम का जो कैंपस है उसके आपके entrance exam होंगे। एमबीए जर्नल का है, एमबीए ऑनर्स का, एमबीए बिजनेस इकोनॉमिक्स का और एम एमबी है वहाँ पे वो इवनिंग सेशन में, ठीक है। उसका भी आपका गुरुग्राम वाले कैंपस का होगा 23 तारीख को दोपहर को, ठीक है, बारह बज के तीस मिनट से एक पैंतालीस तक। उसके बाद आपका शाम वाली शिफ्ट है 3 बजे से लेकर 4:15 तक, उसमें आपका एमएससी फोरेंसिक साइंस और एमकॉम है और एमए सोशोलॉजी, इनका एंट्रेंस होगा शाम को। और इन सभी 23 तारीख के जितने भी ये हैं इनका रिजल्ट आएगा आपका 27 अगस्त को शाम तक आपका रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं आपके 24 तारीख को सुबह आपका entrance exam होगा एमएससी केमिस्ट्री का, ठीक है। और आपका दोपहर को होगा वो एमए जर्नलिज्म और मास कम्युनिकेशन का। उसके बाद आपका जो मैथमेटिक्स का डिपार्टमेंट है उसका होगा एमएससी मैथमेटिक्स का, MSc mathematics with computer science, MSc mathematics and SFS, ठीक है। उसके बाद आपका इवनिंग शिफ्ट में होगा एमएससी फिजिक्स का होगा। उसके बाद आपका जो साइकोलॉजी डिपार्टमेंट है उसके होंगे MA psychology, MA applied psychology का, ठीक है। इन सभी के रिजल्ट आपके 24 तारीख को पेपर है और 28 तारीख को आपका रिजल्ट आ जाएगा। उसके बाद 25 अगस्त को आपका होगा सुबह एमए पॉलिटिकल साइंस का और उसके बाद आपका लॉ का जो होगा सुबह, ठीक है, एलएलबी 3 ईयर। ये बहुत सारे स्टूडेंट पूछ रहे थे कि एलएलबी 3 ईयर का जो आपका कोर्स है उसका आपका एंट्रेंस कब होगा, तो उसका होगा आपका भाई 25 अगस्त को, ठीक है। दोपहर को होगा ये 12 बजे से लेकर 1:45 तक। उसके बाद शाम वाली शिफ्ट है 3 बजे, तो उसमें होगा आपका एमए हिस्ट्री होगा और उसके साथ साथ आपका एलएलएम होगा, ठीक है, गुरुग्राम कैंपस वाला, ठीक है। तो इनका जो रिजल्ट है वो आपका 25 तारीख को आपका एग्जाम है और 29 तारीख को आपका रिजल्ट आ जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं।
उसके बाद आपका 26 तारीख को होगा आपका एंट्रेंस सुबह एमए ज्योग्राफी का, एमएससी स्टैटिक्स का और एमए संस्कृत का और एमपीईडी का भी होगा, ठीक है। उसके बाद आपका एमए डिफेंस का, एमए इकोनॉमिक्स का, एम लिव साइंस का, ठीक है। उसके बाद एमए फाइन आर्ट्स का, ड्राइंग एंड पेंटिंग का, ठीक है। उसके बाद एमए एजुकेशन का होगा। और उसके बाद आपका जो है म्यूजिक डिपार्टमेंट में होंगे एमए म्यूजिक वोकल्स का, एमए म्यूजिक इंस्ट्रूमेंटल स्टार वाला, ठीक है। ये आपके होंगे entrance exam. उसके बाद तीन बजे शाम को होगा छब्बीस तारीख को एमए योगा का। और इन सभी का रिजल्ट आपका चार दिन बाद यानी कि तीस अगस्त को आपका रिजल्ट आ जाएगा। उसके बाद सत्ताईस अगस्त को आपका सुबह होगा एमए हिंदी का। उसके बाद आपका होगा कंप्यूटर साइंस में आपका दोपहर को होगा होगा आपका MCA, MSc computer science, MTTM ये आपका और एमएचएमसीटी ये आपके कोर्सेज हैं, ठीक है। तो ये आपके होंगे दोपहर को इनके एंट्रेंस टेस्ट होंगे। और उसके बाद आपका शाम को इवनिंग शिफ्ट में होगा आपका एमए इंग्लिश का, ठीक है। और इनका जो रिजल्ट है वो इकतीस अगस्त तक आपका आ जाएगा, शाम तक आ जाएगा, ठीक है। और इनके बाद जो और कोर्सेज बच गए उनके होंगे भाई आपके मेरिट बेस के ऊपर। और जो ये अभी मैं कोर्स बता रहा हूँ इनके होंगे आपके गेट का जो स्कोर होता है इनके ऊपर और जो जो जी पी ए टी का स्कोर होता है उसके ऊपर आपके होंगे, ठीक है। तो एम टेक का है बायोटेक्नोलॉजी, एम टेक के जितने भी एडमिशन है आप इसके ऊपर देख सकते हो, ठीक है। सभी के सभी का जो एडमिशन होगा वो आपका गेट के स्कोर के ऊपर एकेडमिक मेरिट बेस पे होगा। उसके बाद आपका जो फार्मेसी में, ठीक है, एम फार्मा में जितने भी आपके कोर्सेज है, ठीक है, उनमें भी आपका G P A T score होता है, ठीक है, पर आपका एकेडमिक मेरिट बेस के ऊपर आपका एडमिशन होगा, आपका भी एंट्रेंस नहीं होगा। आपको ये टेस्ट दे दिया होगा पहले आपको, तो आपने ये टेस्ट क्लियर होगा आपका, तो इसका जो स्कोर होगा उसी के बेसिस पर आपका एडमिशन होगा। तो आज की वीडियो में यही बताना था। होप करता हूँ सभी के जो कोर्सेज है पीजी कोर्सेज वालों के सभी के कोर्सेज कवर हो गए होंगे। तो मिलते हैं जल्दी ही नई वीडियो लेकर, तब तक चैनल को सब्सक्राइब कर देना और ये वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दो ताकि उनको पता लग जाए कि आपका जो entrance exam है वो कब है। तो मिलते हैं जल्दी ही नई वीडियो लेकर, तब तक के लिए राम राम।